सरक पर जाकर के हरे राम, हरे इंक्रिशना करते हैं, जितने उन्होंने कसाईयों को बेचा हैं, शायद ही किसी और ने बेचा है। मेनका के बहाने पूरी भाजपा पर ही हमला बोल दिया है। व्यत्यत और दुखी हैं। भाजपा सरकार को इस पस्टी करन देना ही होगा, क्योंकि इसका संबंध सिर्फ प्रदेश और देश से ही नहीं, बलकि अंतररास्टिय च्छावी से भी है। क्योंकि क्रिश्न चीतना को समर्पित इसकान का विस्तार संपोर्ण विश्व में है। भाजपा को घेरते हुए अकलेश ने आगे लिखा कि जनता का सवाल यह है कि भाजपा की लोग किस वज़ा से समाज में ऐसा वैमनस से फहलाना चाहते हैं और किसके कहने पर इसकौन पर आरोप किसी बड़े शड़यंत्र का संकेत है। बता दे कि मेंका गांधी ने सकौन पर बड़ा आरोप लगाते हुए कहा था कि सकौन गायों को कसाईयों को बेच रहा है। किसी ने भी कसाईयों को उतने मवेशी नहीं बेचे हैं जितने सकौन ने बेचे हैं। उनके आनंत पूर गोशारा में गए, एक भी सुखी गाइड ने, पूरे के पूरे पैरेज हैं, एक भी बचला नहीं है, इसका मतलब सब बेचेगा, इसकौन is selling all its cows to the butchers, जितना ये करते हैं, और कोई ने करते हैं, और ये वाले तो हैं, जो सड़क पर जाकर के हरे राम, हरे क्रिशना करते हैं, और कहते हैं, दू, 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 पर उनकी पूरी जीवन है, जितने उन्होंने कसाईयों को बेचा हैं, शाइद ही किसी और ने बेचा, तो अगर ये कर सकते हैं, तो वाकियों का क्या होगा? इसकान स्रीमेति मेनका गांधी जी के जूंठे गलत ब्यानों का खंडन करता है, ये शच नहीं है, क्योंकि इसकान भारत वर्ष में नहीं, पर दुनिया में गायों की और बैनों की प्रेम से सरदा से सिवा कर रहा है, भारत वर्ष में कुल साथ गौसाला हैं, और हर गौसा में हम गायों और बेनों की भक्ति के साथ उनकी शिवा करते हैं यहीं नहीं जो घायल दशाव अवस्था में आती हैं विमार होती हैं उनकी भी हम सुरच्छा करते हैं और केर करते हैं ऐसा ब्यान देना बिलकुल गलत है बहराल मेंको और एसकॉन के बीच के लड़ाई अब सियासी संग्राम तक पहुँच गई है सफा सुप्रीमों ने विवात को हतियार बना कर भाजपा पर ही हमला बोल दिया है अब देखना है गायों को लेकर एसकॉन को घेरने की ये घटना किसे फाइदा पहुँचाती है और किसे नुक्सान अब एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी